नमस्कार। The Public India में आपका स्वागत है। आज जो विषय मैं सोच रहा हूँ डिस्कस किया जाए वो ये कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने अपना आदर्श कालिदास को बना लिया है। कालिदास के बारे में आपको पता होगा, बहुत बुद्धिमान व्यक्ति थे, बाद में बहुत उनका सम्मान हुआ, उनकी ख्याति हुई, लेकिन शुरुआत में एक बार वो एक पेड़ की डाल में बैठे हुए थे और उस डाल को काट रहे थे। उनको ये ज्ञान नहीं था कि अगर ये डाल कटेगी तो वो गिर जाएँगे। लेकिन चलिए, कालिदास की वो घटना हम लोग पढ़ते आए और उससे ये समझते आए कि जिस डाल पे बैठो उसको मत काटो। लेकिन जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की अलग-अलग राज्यों में रणनीति है आज की तारीख में, उससे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपना आदर्श कालिदास को मान लिया है। एक तरफ से हम लोग शुरुआत करें तो देखिए, पिछली बार के इलेक्शन में जो बीजेपी को सीट मिली थी वो 303 मिली थी। जो उनको सहयोगी थे, काफी सहयोगी उनको छोड़ के चले गए, अकाली दल चला गया, शिवसेना चला गया और जेडीयू जो चला गया था वो वापस आ गया। लेकिन जेडीयू को वापस लाने में जो नीतीश कुमार की और जेडीयू की ख्याति गिरी, लोकप्रियता में गिरावट हुई, उसका भी नुकसान अगले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को भोगना पड़ सकता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को 303 सीटें मिली, जो कि बहुमत से करीब 30 सीटें ज्यादा है। इसका मतलब यह है कि साउथ में जहाँ भारतीय जनता पार्टी का प्रवेश अब और मुश्किल हो गया है कर्नाटका और तेलंगाना के चुनाव के बाद, वहाँ पे पिछली बार जो भारतीय जनता पार्टी को सीट नॉर्थ इंडिया में मिली थी उसको पूरी तरह से काबिज होना भारतीय जनता पार्टी के लिए आवश्यक हो गया है, अगर मोदी जी को दोबारा प्रधानमंत्री बनना है तो। तो किसी प्रकार का रिस्क भारतीय जनता पार्टी द्वारा लिया जाना जिसमें साउथ की 25-30 सीटें कम होने की संभावना हो, वहाँ पे अगर 25-30 सीटें उत्तर भारत से कम हो गई तो मोदी जी का प्रधानमंत्री बनना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के सलाहकार माननीय मोदी जी को और अमित शाह जी को राय दे रहे हैं, उससे मोदी जी की राह मुश्किल होती जा रही है। झारखंड एक ऐसा प्रदेश था जिसमें पिछली बार जेएमएम और कांग्रेस को केवल 2 सीटें मिली थी, 11 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली थी।
हेमंत सोरेन की सरकार थी और किसी भी सरकार के खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी होती है, लेकिन उस एंटी इनकम्बेंसी को फ़ायदा उठाने के बजाय चुनाव के तीन महीने पहले जो प्रयोग किया गया और हेमंत सोरेन पे एक फर्जी आरोप लगाकर, क्योंकि जो कहा गया कि उनकी ज़मीन है और उसमें खान का आवंटन किया, वो हेमंत सोरेन जी का कहना है और वो पहले भी उसको तथ्य दे चुके हैं और बहुत पुराना केस है कि वो ज़मीन मेरे, मेरा कोई उसमें लेना देना नहीं। आरोपी कोई है, उसने आरोप लगाया, फर्जी कागज़ प्रस्तुत किए और हेमंत सोरेन जी को गिरफ़्तार कर लिया। अब राजनीतिक इसका लाभ हानि किसको होती है देखने के हिसाब से चंपई सोरेन जी का भाषण मैं सुन रहा था, जो विधानसभा में वो बहुमत सिद्ध करने के पहले दे रहे थे और हेमंत सोरेन जी भी वहाँ में मौजूद थे। तो चंपई सोरेन जी ने जिस प्रकार से आदिवासी अस्मिता का प्रश्न उठाया और जिस प्रकार से हेमंत सोरेन जी को सम्मानजनक रूप में बार बार उन्होंने इंगित किया, उससे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो 11 सीटें जीती थी, अब उसमें उसने काफ़ी अपना नुकसान कर लिया है। और झारखंड में कई सीटें कम होने की संभावना भारतीय जनता पार्टी की है, जब तक कि वो अफोर्ड नहीं कर सकती आज की तारीख में। एक एक सीट की लड़ाई होगी उत्तर भारत में, क्योंकि दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी को सीटें मिलने की संभावना नहीं है। इसी प्रकार उड़ीसा में जहाँ भारतीय जनता पार्टी नंबर दो की पार्टी बन गई थी और नंबर एक की पार्टी वहाँ पटनायक साहब की थी, वहाँ पे जो कई सारे ऐसे नेता जो कांग्रेस छोड़ के चले गए थे भारतीय जनता पार्टी में, वो दोबारा कांग्रेस में लौट आए। ऐसे नेता जो कि वहाँ के उड़ीसा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष थे और बड़े आदिवासी नेता हैं, उससे कांग्रेस एक ऐसी लड़ाई की स्थिति में पहुँच गई है कि लड़ाई अब बीजू जनता दल से और कांग्रेस के बीच में हो जाएगी और भारतीय जनता पार्टी पिछड़ जाएगी। बिहार के अंदर नीतीश कुमार को जिस प्रकार से इलेक्शन के तीन महीने तोड़ा गया, तीन महीने पहले तोड़ा गया और आज वो अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए डेट्स को पोस्टपोन कर रहे हैं, उससे लगता है कि नीतीश कुमार को ये पक्का नहीं है कि वो बहुमत सिद्ध कर पाएँगे, क्योंकि जीतन राम मांझी जी, चिराग पासवान और सहनी साहब सबके अपने अपने राजनीतिक लाभ और हानि है और वो देख रहे हैं कि 2024 के चुनाव में लोकसभा का चुनाव कौन जीतेगा, किसके जीतने की संभावना है और किधर रहने का उनका फ़ायदा है। तो उससे एक गलत शॉट खेलकर बिहार को भी ऐसी स्थिति में पहुँचा दिया है जहाँ पे अगर आज नीतीश कुमार को अपनी तरफ़ न लेते और नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में रहते, को सीटें लेते और जीत जाते।
और उसके बाद अगर वो भारतीय जनता पार्टी के साथ अगर 15-20 सीटों की कमी होती तो आ जाते तो भारतीय जनता पार्टी को ज़्यादा फ़ायदा होता, लेकिन आज के तारीख में उन्होंने वहाँ पे तेजस्वी यादव को बहुत ज़्यादा लाभ पहुँचा दिया है और आज वहाँ लड़ाई का जो मुख्य केंद्र बन गया है, जो आकर्षण का केंद्र बन गया है, वो तेजस्वी यादव बन गए। हरियाणा में पिछली बार 10 की 10 सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली थी और इसमें एक भी सीट खोने की जोखिम उठाने की स्थिति में भारतीय जनता पार्टी नहीं है। कल मैंने हरियाणा के अंदर कांग्रेस कमेटी की जो मीटिंग्स हुई, जो सुरजेवाला साहब ने अपने क्षेत्र में की, कुछ दिन पहले कुमारी शैलजा ने अपने क्षेत्र में की और कल फरीदाबाद के अंदर जैसे हुड्डा जी ने फरीदाबाद में की और जिस प्रकार की भीड़ वहाँ उमड़ी, उससे मुझे ऐसा लगता है कि हरियाणा के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी अपनी 10 सीटों को कायम रखने में असमर्थ होगी। दिल्ली के अंदर जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस बीच में गठबंधन होने की पूरी संभावना बन गई है, वहाँ पे पिछली बार सात की सात सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती थी, वहाँ भी सीटें कम होने की संभावना बन गई है। राजस्थान के अंदर अगर विधानसभा चुनाव पे ही आप ध्यान दें तो वहाँ पे जिस प्रकार से एक क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी जीती और दूसरी क्षेत्र में कांग्रेस जीती, और जो गोविंद सिंह डोटासरा जिस प्रकार से वहाँ पे अपना, अपनी मज़बूत पकड़ अपने क्षेत्र में उन्होंने बनाई तो उससे मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में जहाँ पिछली बार कांग्रेस को केवल तीन सीटें मिली थी, इस विधानसभा चुनाव के अगर केवल विश्लेषण ही आप करें तो करीब 22 सीटें इंडिया अलायंस को मिलने की संभावना है 19 सीट, जहाँ एक एक सीट हारने की गुंजाइश अफोर्ड नहीं कर सकती भारतीय जनता पार्टी, वहाँ पर अगर 22 सीटें कांग्रेस को मिलने की संभावना है, महाराष्ट्र के अंदर आप देखिए रहे हैं वहाँ पे किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने अपने को फंसा लिया है। मराठा आंदोलन तेज हुआ, लाखों लोग सड़कों पे आए, मराठा आरक्षण की बात हुई और आप जानते हैं महाराष्ट्र के अंदर जो बैकवर्ड्स हैं उनकी भी संख्या बहुत ज़्यादा है और जो मराठा हैं उनकी भी संख्या बहुत ज़्यादा है। मराठा एकत्रित हुए, सड़कों पे आए, आरक्षण की उन्होंने मांग की और वो आरक्षण ये कह के दिया गया कि जो कुनबी मराठा जिनका नाम पहले दर्ज था उनको बैकवर्ड्स के अंतर्गत आरक्षण दिया जाएगा। और जब ये कहा गया तो वहाँ छगन भुजबल साहब जो बहुत बड़े ओबीसी नेता हैं महाराष्ट्र के, उन्होंने ये कहा कि मैं तो दो महीने पहले रिजाइन कर चुका हूँ इस कैबिनेट से, जो आज तक किसी को पता नहीं चला। तो इसका मतलब यह है मराठा समुदाय नॉर्मली बीजेपी का वोटर नहीं है, लेकिन बैकवर्ड समुदाय बहुत बड़ा बीजेपी का वोटर है, वोट बैंक है।
और कुनबी समाज उसके अंदर एक बहुत बड़ा योगदान देता है। तो छगन भुजबल का यह कहना, इसका मतलब यह है कि बीजेपी न तो मराठाओं का वोट ले पाई और न इस मामले में उन्होंने ओबीसी को भी नाराज़ कर दिया। तो अगर आपको ओबीसी के वोट भी नहीं मिलते और अगर आपको मराठाओं के वोट नहीं मिलते तो महाराष्ट्र में आपको सीटें कैसे मिलेगी? और आपके पास केवल सीट लूज करने की संभावना केवल तीस सीटों की है। तेलंगाना के अंदर जो स्थिति है, पिछले भारतीय जनता पार्टी को वहाँ पे चार सीटें मिली थी, कर्नाटका में 26 सीटें मिली थी। 26 चार तीस सीटें, क्या इस बार संभावना है जहाँ कर्नाटका में सरकार अच्छा काम कर रही है कांग्रेस की और डीके शिव कुमार वो कलंगा लीडर के रूप में और सीधा रमैया कुर्बा नेता के रूप में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो वहाँ पे जिस प्रकार का कंसोलिडेशन हो रहा है और जिस प्रकार से अल्पसंख्यक समुदाय ने जेडीएस का साथ छोड़ा है, क्योंकि जेडीएस ने बीजेपी के साथ समझौता कर लिया है, तो क्या ये तीस सीटें तेलंगाना और कर्नाटका के अंदर बीजेपी द्वारा लिया जाना संभव है? तो मेरे ख्याल से अब देखिए राहुल गांधी की यात्रा को जिस प्रकार का समर्थन मिल रहा है, अगर आप उनकी वीडियो को देखें जो नहीं दिखाएगा आपको नेशनल मीडिया, और उसे नेशनल मीडिया कहा जाए क्या कहा जाए, नहीं दिखाएगा, लेकिन अगर आप यूट्यूब चैनल्स में राहुल गांधी की मीटिंग का रिस्पॉन्स देखेंगे, झारखंड के अंदर वो उस क्षेत्र में गए जहाँ पे कोयला निकाला जाता है, मजदूरों की बस्तियों में गए और मजदूरों की बस्तियों में जिस प्रकार का रिसेप्शन हुआ, जब सड़कों पे आ रहे हैं, जनता लाखों की संख्या में उमड़ रही है। उड़ीसा में अगर सीट लूज होने की संभावना हो गई, बंगाल के अंदर जिस प्रकार का समर्थन मिला, आसाम जो एक ऐसा क्षेत्र था जहाँ पे बीजेपी ने बहुत बड़ी जीत हाजिर हासिल की थी नॉर्थ ईस्ट में, इस बार क्या स्थिति होगी? तो जहाँ एक एक सीट की लड़ाई हुआ, नॉर्थ ईस्ट में भी अगर लूज कर रहे हैं आप, अगर आसाम में भी लूज कर रहे हैं, उड़ीसा में भी लूज कर रहे हैं, बिहार में भी लूज कर रहे हैं, झारखंड में भी लूज कर रहे हैं, हरियाणा में भी लूज कर रहे हैं, दिल्ली में भी यूज कर रहे हैं, लूज कर रहे हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में भी जो पिछली बार की सीटें मिली थी उनको बरकरार नहीं रख पा रहे हैं, तो आपको 273 सीटें मिलेंगी कैसे? और अगर आपको 273 सीटें नहीं मिलेंगी, अगर आपको एब्सोल्यूट मेजोरिटी नहीं मिलेगी, तो माननीय मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे कैसे? फिर तो कोई कंप्रोमाइज कैंडिडेट ढूंढना पड़ेगा, और अगर कंप्रोमाइज कैंडिडेट ढूंढना पड़ेगा तो वो मोदी जी तो कदापि नहीं होंगे। तो ऐसी स्थिति में जहाँ पे आदिवासी अस्मिता को जगाकर न केवल झारखंड में अपना अपना नुकसान कर लिया, बड़ी उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हर जगह आदिवासी बहुत बड़ी संख्या में हैं। इनको छेड़ने की आवश्यकता क्या थी? अब जैसे महाराष्ट्र में आपने देखा कि वहाँ एक बीजेपी के विधायक ने थाने में घुसकर एक एकनाथ शिंदे गुट के एक बड़े नेता को गोली मार दी और मार दिया। और जब उनसे पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा एकनाथ शिंदे जो मुख्यमंत्री हैं उनकी वजह से मैं क्रिमिनल बन गया। अब बताइए, ये गठबंधन है भारतीय जनता पार्टी का, एकनाथ शिंदे का और अजीत पवार गुट का गठबंधन है, और विधायक जिसने थाने में घुस के एकनाथ शिंदे के आदमी को गोली मारी, वो कह रहा है कि एकनाथ शिंदे की वजह से मैं क्रिमिनल बन गया। इसका मतलब यह है कि जिस प्रकार की रणनीति इस समय मोदी जी की होनी चाहिए थी और सारा केंद्र बिंदु राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा होनी थी, वो ना होकर उन मुद्दों में पहुँच गया जो क्षेत्रीय स्तर के हैं, जो उचित था इंडिया अलायंस के लिए कि क्षेत्रीय स्तर के मुद्दों को उठाएँ और जो इस प्रकार के धार्मिक मुद्दे और मुद्दे हैं उन पे केंद्रित ना हो चीजें। बीजेपी ने अपनी गलती से उनको सामाजिक मुद्दों पे और क्षेत्रीय मुद्दों पे लाके खड़ा कर दिया है। अब लालकृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न दिया गया। आडवाणी जी के बारे में आपको याद होगा जब वो पाकिस्तान गए थे और मोहम्मद अली जिन्ना की मजार पे गए थे और वहाँ जाके उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि मोहम्मद अली जिन्ना एक बहुत बड़े सेकुलर थे। हम लोगों को तो गालियाँ दी जाती हैं कह के कि हम सेकुलर हैं, और मोहम्मद अली जिन्ना को जिन्होंने सेकुलर कहा था और वहाँ जाके मजार पे उन्होंने मत्था टेका था, जब वो दिल्ली एयरपोर्ट वापस आए थे, किस प्रकार का प्रतिरोध और किस प्रकार की अपमानजनक टिप्पणियाँ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उनके खिलाफ की थी कि वो जिन्ना समर्थक हैं पाकिस्तान। वो दूसरी बात है कि वो पाकिस्तान में उनका जन्म हुआ था, लेकिन वो मूल रूप से भारतीय है और भारतीय समाज उनकी बहुत इज्जत करता है। लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना के प्रशंसक को भारत रत्न देना, राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा में इकबाल अंसारी को बुलाना, कैटरीना कैफ को बुलाना, आलिया भट्ट को बुलाना, अमिताभ बच्चन को बुलाना और शंकराचार्य को न बुलाना, ये बात कुछ गले से उतर नहीं रही। तो क्या इसका भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा या नुकसान होगा? लेकिन मुझे ऐसा लगता है इतनी डेलिकेट लड़ाई थी है, एआईडीएमके आपकी तमिलनाडु में नाराज हो गई, उनके साथ थोड़ा सा अगर आपने समझौता किया होता तो शायद कुछ सीटें आपको तमिलनाडु में मिल गई होती। केरला में कोई प्रश्न नहीं, आंध्र प्रदेश में कोई प्रश्न नहीं, क्योंकि अब जिस प्रकार से वहाँ पे रेड्डी साहब की पुत्री ने कांग्रेस अध्यक्ष का पद संभाल लिया है, तो लड़ाई जो है वहाँ पर वाईएसआर के बेटे और बेटी के बीच में होगी, पहले और दूसरे नंबर की लड़ाई होगी, बीजेपी कहीं दिखाई नहीं पड़ेगी। तेलंगाना में वही स्थिति, कर्नाटका में वही स्थिति, पुडुचेरी में वही स्थिति, पंजाब की स्थिति आपको पता ही है, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच की लड़ाई है। तो जहाँ केवल बीजेपी जोखिम उठा सकती थी 20-25 सीटें लूज करने का, अगर प्रधानमंत्री मोदी जी को बनाना है, तो ये 30 सीटें तो बचने से रहीं, बल्कि इस कैलकुलेशन के हिसाब से अगर इसी प्रकार से हेमंत सोरेन को जैसे अपमानित किया गया, अपमानित किया जाएगा, गलत निर्णय लिया कि ये जैसे आज अडवाणी जी को भारत रत्न दे दिया है, कल कहीं मुलायम सिंह यादव जी को भारत रत्न न देने, जिनको वो कहते हैं कि उन्होंने कार सेवकों पे गोली चलवाई, पहले तो उनको पद्म विभूषण दिया, लेकिन अगर मति भ्रम हो जाए और गलत निर्णय और कालिदास की परंपरा में चलें तो कल माननीय मुलायम सिंह यादव जी को ही भारत रत्न दे दें। तो मैं मुलायम सिंह यादव जी का विरोधी नहीं हूं, आडवाणी जी का विरोधी नहीं हूं, लेकिन जिनको आप अपमानित कर रहे, जिनके खिलाफ टिप्पणी करते रहे, आडवाणी जी की मोहम्मद अली जिन्ना की मजार पर मत्था टेकने की आलोचना करते रहे, उनको भारत रत्न अगर आप देते हैं तो आप दुविधा पैदा कर रहे हैं अपने वोटर के दिमाग में। तो जो वोटर आपके खिलाफ है वो तो एकजुट खड़ा है, और जो वोटर आपके साथ खड़ा था वो शंकराचार्य के अपमान, शास्त्रों के अपमान की वजह से आपके खिलाफ हो रहा है। तो कैसे 273 सीटें बीजेपी लेने की सोच रही है, ये बात मुझे तो समझ में नहीं आ रही। अगर आपको समझ में आई तो बताइएगा, अपनी टिप्पणी से, अपने कमेंट से बताइएगा, और फिर अगले डिबेट में, अपने डिस्कशन में वो उस पर बात करेंगे। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.